हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आए मैं आप लोगों के लिए new MIUI 13 theme लेकर आ गए हूँ। और ये जो थीम है इसमें miui 13 control center का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, dynamic icons देखने को मिल जाते हैं, आप लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज कर सकते हो, होम स्क्रीन में जो विजेट है उसे कस्टमाइज कर सकते हो, डार्क मोड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और ऐसे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है इस थीम में। So without wasting time let's jump right into it. तो आप देख सकते हो ये हमारा थीम कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है। यहाँ पर एक ब्यूटीफुल वॉलपेपर देखने को मिलता है और आइकॉन्स आप देख सकते हो कुछ इस टाइप के यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल है। और इस थीम में जो आइकॉन्स हैं, सिस्टम आइकॉन्स में यहाँ पर एनिमेशन देखने को मिलता है, मतलब यहाँ पर dynamic icons देखने को मिल जाते हैं इस थीम में। आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस टाइप के एनिमेशन देखने को मिलता है इन themes में। और जो क्लॉक विजेट है ये भी मुझे काफ़ी पसंद आया और आप इसे कस्टमाइज भी कर सकते हो। मान लो आपको यहाँ पर राइट क्लॉक विजेट को कस्टमाइज करना है तो यहाँ पर आपको टैप करना है। देन यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर फोर ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, वेदर, टाइम, टूल्स और मोर। और इनमें चार चार ऑप्शंस भी देखने को मिल जाते हैं। मान लो यहाँ पर मैं वेदर को कस्टमाइज करना चाहता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर फोर डिफरेंट टाइप की वेदर विजेट्स देखने को मिल जाते हैं। इनमें से मैं कोई भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। ठीक वैसे यहाँ पर टाइम के अंदर भी फोर डिफरेंट टाइप के क्लॉक विजेट्स देखने को मिल जाते हैं, जिनमें से कोई भी मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। सेम यहाँ पर टूल्स और मोर के साथ भी है। देन मान लो हमें लेफ्ट विजेट को कस्टमाइज करना है तो यहाँ पर टैप करना है और इस बार आपको लेफ्ट विजेट पर टैप करना है और यहाँ पर आप लेफ्ट विजेट को भी ठीक उसी तरह से आप कस्टमाइज कर सकते हो। तो कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है फर्स्ट थीम का विजेट। ओके, देन बात करें control centre की तो आप देख सकते हो control centre कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है। यहाँ पर miui 13 control center का सपोर्ट देखने को मिलता है और आप देख सकते हो यहाँ पर जो टॉगल्स हैं वो स्क्वायर शेप में देखने को मिल जाते हैं और कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है control centre. नोटिफिकेशन पैनल की बात करें तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है। यहाँ पर ट्रांसलूसेंट डिजाइन में देखने को मिलते हैं सभी नोटिफिकेशंस और यहाँ पर जो क्लियर बटन है वो भी चेंज हुआ है। देन अगर हम जाते हैं यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर तो सेटिंग्स का बैकग्राउंड आप देख सकते हो सिंपल व्हाइट कलर में देखने को मिलता है और जो आइकॉन्स हैं यहाँ पर चेंज हुए हैं। और ये जो थीम है ये डार्क मोड को सपोर्ट करता है, तो डार्क मोड में आप देख सकते हो थीम जो है कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है। जो सेटिंग्स का बैकग्राउंड है वो यहाँ पर ब्लैक हो जाता है। और बात करें स्टेटस बार की तो आप देख सकते हो स्टेटस बार कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है। देन अगर हम जाते हैं लॉक स्क्रीन पे तो कुछ इस टाइप का एक ओपनिंग एनिमेशन देखने को मिलता है। मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है हमारा लॉक स्क्रीन। यहाँ पर जो क्लॉक विजेट है ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा और यहाँ पर कुछ विजेट्स भी देखने को मिल जाते हैं। और अगर यहाँ पर हम गियर आइकन पर डबल टैप करते हैं तो यहाँ पर हम लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज कर सकते हैं।
फोर डिफरेंट टाइप की लॉक स्क्रीन यहाँ पर दी गई है, मतलब फोर डिफरेंट टाइप की यहाँ पर विजेट्स दी गई है। और हाँ, यहाँ पर जो कार्ड्स हैं इन्हें भी आप चेंज कर सकते हो कार्ड ऑप्शन पे जाके। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप जो है इन कार्ड्स को कस्टमाइज कर सकते हो। और अगर हम जाते हैं यहाँ पर मोर ऑप्शन पे तो आप यहाँ पर वॉलपेपर को ब्लर कर सकते हो। यहाँ पर डार्क मोड और लाइट मोड के बीच में आप स्विच कर सकते हो। देन यहाँ पर टाइम फॉर्मेट, ओपनिंग एनिमेशन, ये सब आप कस्टमाइज कर सकते हो। तो कुछ इस टाइप का लॉक स्क्रीन देखने को मिल जाता है इस थीम में। बस इतना ही नहीं, अगर यहाँ पर हम स्वाइप करते हैं तो कुछ शॉर्टकट्स भी यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो काफ़ी कूल लॉक स्क्रीन देखने को मिलता है और बहुत सारी कस्टमाइजेशन के साथ आता है ये थीम, चाहे बात करें होम स्क्रीन की या फिर लॉक स्क्रीन की। तो थीम का नाम है एनिमैक्स एम फोर्टीन बाय डिजाइनर यूनिस। आप इसे थीम स्टोर में सर्च करके डाउनलोड कर सकते हो। इसकी साइज है ओनली नाइन एम बी, बट इसमें जो कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं वो बहुत सारी है। तो ये था एक ब्यूटीफुल miui 13 theme जिसे आप पोको, Redmi और xiaomi डिवाइसेस में ट्राई कर सकते हो। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you for watching this video and keep smiling. This is Anshuman signing out.